गुड इवनिंग एवरीबॉडी, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल FantasyArena में। इंग्लैंड वर्सेस इंडिया से आगाज कर रहे हैं वापस से और हाजिर हैं आपके सामने लेके पहला टेस्ट, जिसमें बारिश का बहुत सारा खलल हो सकता है। ट्रेंट ब्रिज नॉटिंघम इंग्लैंड में हो रहा है। काफ़ी टाइम के ब्रेक के बाद हम आए हैं और काफ़ी टाइम के ब्रेक, ब्रेक के बाद इंडियन टेस्ट टीम खेल रही है। एक महीना हो गया अप्रॉक्सीमेटली, ज़्यादा ही हो गया जो अभी खेल के आए थे वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप। तो ये हो रहा है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप तक वापस जाने के लिए दूसरे फेज का आगाज, जो एक हो चुका, एक सीजन खत्म, अब ये दूसरा, देखते हैं क्या होता है। पहले बारिश से आपको रूबरू करा दें और आई होप आप वीडियो लाइक कर दोगे, क्योंकि ये उतनी ज़्यादा मेहनत लगी इसीलिए थोड़ा सा लेट भी हुआ। आप समझ जाओगे क्यों बोल रहा हूँ। कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको नहीं पता भी नहीं होंगी और कुछ ऐसी पिक्स जो सिर्फ दो ऐसे प्लेयर्स, एक को ले रखा अट्ठारह परसेंट लोगों ने और एक को ले रखा एक परसेंट, सिर्फ वन परसेंट लोगों ने। क्यों मैं वो ले रहा हूँ और क्यों वो मेरी ड्रीम इलेवन की स्मॉल लीग का पार्ट है, क्योंकि Grand league में तो आप रिस्क लेते ही हो, लेकिन स्मॉल लीग में क्यों लिया, सब लॉजिक के साथ हम बात करने वाले हैं। लाइक के साथ आगाज करना। मैच जितना डिले होता जाएगा आपको इनिंग वाइज फैंटेसी खेलने को मिलेगी। गेम जी बहुत अच्छा मौका है, ऐसे मौके नहीं छोड़ने आपको इनिंग वाइज फैंटेसी के, क्योंकि इनिंग वाइज फैंटेसी जब आप खेलते हो तब आप वहाँ ये ज़रूर देख लेते हो कि आपके एक इनिंग में कैसा परफॉर्मेंस रहा और अगली इनिंग में क्या हो सकता है। तो गेम जी आपसे करवा रहा है, आप इनिंग वाइज फैंटेसी खेल सकते हो। G L T family refer code है और सेम चीज़ हो रही है बल्लेबाजी पे भी। तो जहाँ पे भी अच्छा लगे, कॉम्पिटिशन कम लगे, तबाही मचा दो। इनिंग वाइज फैंटेसी के लिए भी ये वीडियो काम आएगा। तो वीडियो रोज पाँच दिन का मैच है, बीच में बारिश होगी, टाइम मिलेगा, ये शायद डिले भी हो, तो जितना भी टाइम मिले वापस देखते रहना। टेस्ट मैच है, ज़्यादा लोग नहीं देखेंगे, लेकिन जितने लोग देखें उनको फ़ायदा हो। इस इस मुहिम के साथ हम आगे बढ़ते हैं। वेदर फोरकास्ट, पहले दिन स्कैटर शावर्स है, लेकिन उसके बाद लगातार बारिश के आसार हैं। आप देखते हैं मैच पूरा भी कैसे होता है। सेना कंट्रीज़ में इंडिया का सेना क्या है, सेना ज़्यादा कमेंट में बताओ, चलो मैं ही बता दूंगा फिर क्या फ़ायदा। आप लोग बताओ कमेंट में सेना कंट्रीज़ किसको कहते हैं, और हम देखते हैं कि आप कहाँ तक सही होते हो, देखते हैं कौन बता पाता है। वैसे इंडिया ने पिछले तीन टेस्ट सीरीज़ जो भी सेना कंट्रीज़ में खेली है, पहला मैच हमेशा हारा है। बड़ा ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है, क्रिकबज़ की तरफ से है। इंजरी में मयंक अग्रवाल बाहर हो गए हैं कंकशन की वजह से। के एल राहुल को ओपन करना चाहिए मोस्टली। ओली पोप की क्वाड इंजरी की वजह से शायद बेरेस्टो दिख जाए आपको खेलते हुए। पोप खेलते तो ज़रूर हम नहीं लेते, <laughs> लेकिन बेरेस्टो खेलेंगे तो थोड़ा सा डाउट रहेगा क्योंकि ये परफॉर्म कर देते हैं टेस्ट मैच में उतना अच्छा अभी खासकर परफॉर्मेंस है कि नहीं वो हम आगे देखेंगे। इंडिया 2011 आखिरी बार वर्ल्ड कप जब जीता था इंडिया ने, उसके बाद से 10 साल हो गए, अभी तक पहले विकेट की 100 प्लस ओपनिंग पार्टनरशिप नहीं हुई है। और सबसे खास बात, आज फिर ओपनिंग पार्टनरशिप चेंज होने वाली है। मुझे अगर मुझसे पूछोगे, मैं के एल राहुल से एक बार के लिए ट्राई ज़रूर करेंगे क्योंकि ओपनर हैं वो, भले ही बोला गया मिडिल ऑर्डर में खेलेंगे, लेकिन मुझे लगता है ओपन करना चाहिए। शार्दुल की मुझे लगता है बॉलिंग में ज़रूरत पड़ेगी, टीम में खेलेंगे तो क्रूशल रोल प्ले कर सकते हैं बैटिंग से, क्योंकि बॉलिंग तो कराएंगे ही, साथ में वो ऑलराउंडर वाला जो रोल होता है वो भी प्ले कर सकते हैं। अश्विन नॉर्मली लेफ्ट हैंडर्स के अगेंस्ट में आपको पता है कितने कातिल हैं, लेकिन इंग्लैंड के पास क्योंकि बेन स्टोक्स भी चले गए हैं, सिर्फ रोरी बर्न्स हैं और सैम करन है। अब पॉइंट है ना रोरी बर्न्स अच्छा खेल रहे हैं, फॉर्म में नहीं है, और सैम करन की बैटिंग नीचे, तो कितना ज़्यादा अश्विन को रखा जाएगा खिलाने के लिए? पहले तो वैसे बोला गया है कि वो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है टीम का, तो शायद रखेगी टीम, लेकिन सामने अगर लेफ्ट हैंडर्स देखोगे तो सिर्फ रोरी बर्न्स, वो भी शायद ना खेलें अगर हसीब हमीद को खिलाया जाता है, जिन्होंने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है लास्ट काउंटी मैच में, जो आपको मैं दिखाऊंगा, जो इसी वेन्यू पे है। बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट है और ये हमारा पहला player का नाम है जो एक परसेंट लोगों ने सिर्फ सेलेक्ट करा है, हसीब हमीद। वजह आपको आगे बताने वाला हूँ। जीएल में मस्ट ट्राई एक चीज़ जो मैं ये ओवरव्यू दे रहा हूँ आपको, जीएल में मस्ट ट्राई बॉलर्स के साथ ज़रूर जाना, खासकर जिस वेदर में है बॉलर्स आपको पॉइंट ज़्यादा दे के जाएंगे। और बॉलर्स में ब्रॉड एंडरसन आपके पास हमेशा होंगे, आपको भी पता है, लेकिन उसके साथ Sam Curran left arm swing bowler, अच्छी खासी स्विंग होती है ऐसे टेम्परेचर्स में और ऐसे कंडीशंस में। टेम्परेचर हालांकि थोड़ा सा बढ़ा बता बताया जा रहा है बीच बीच में, लेकिन ये जो बारिश होगी ना उससे काफ़ी कुछ फ़र्क पड़ेगा। सामने से ईशांत और शमी मेरे हमेशा पहले पिक रहते हैं इंग्लैंड कंडीशंस में, क्योंकि ये लेटरल मूवमेंट भी करा लेते हैं और हवा में भी स्विंग हो जाती है। बुमराह को सब लोग लेते हैं, लेकिन बुमराह एक head the deck head the hit the deck bowler हैं जो Australian condition, South African conditions में थोड़े से ज़्यादा बेटर साबित हो सकते हैं। अगर आ, मतलब आप बुमराह को भी लेते हो तो भी आप मेजरली मुझे लगता है शमी यहाँ पे आ, मुझे विकेट लेते हैं ज़्यादा दिखते हैं, और ईशांत, ये दो ऐसे बॉलर्स हैं जो पेस में ज़्यादा दिखते हैं। शायद बुमराह भी पाँच दस विकेट ले चुके हैं और ले ले पहले भी लिए हैं, लेकिन मेजरली अगर थोड़ी सी स्विंग ज़्यादा होती है, आपने ये भी अगर आप किसी को भी ध्यान से याद हो, यही हमने वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप में करा था, बिना बुमराह के हम इसी वजह से गए थे और यही लॉजिक था इंग्लैंड कंडीशंस में। जब तक पिच में बहुत ज़्यादा बाउंस और हार्ड डेक ना हो तब तक उनको उतनी ज़्यादा मदद नहीं मिलती है, क्योंकि स्विंग ज़्यादा शमी और ख़ासकर रिवर्स स्विंग भी शमी ज़्यादा बेटर कराते हैं। तो यहाँ पे आप ले सकते हो अगर आप चाहो। मेरी जो पिक्स हैं वो ये हैं, इसमें जडेजा, ईशांत और शमी, जिसमें पेस में ईशांत और शमी। तो अब आते हैं वेन्यू पे। देखो ये थी ओवरव्यू। वेन्यू पे बात करें, टेस्ट मैचेस का एवरेज स्कोर गिरता ही जाएगा इनिंग वाइज, ये बहुत जाहिर सी बात है। और मेरे हिसाब से जो भी टॉस जीतेगा बैटिंग फर्स्ट करना चाहेगा, कैसा भी वेदर हो, क्योंकि वो डोमिनेट करने का एक अच्छा तरीका है। वो भी मैं बताऊंगा लॉजिक के साथ क्यों। दो हज़ार पंद्रह के बाद यहाँ स्कोर ज़्यादा बना नहीं है और इस ग्राउंड पे परफॉर्मेंस में आप देखोगे तो इंग्लैंड भी थोड़ा सा डगमगाता ज़रूर है। बाईस बार जीता तो अठारह बार हारा है, लेकिन इंडिया दो और दो बराबर चल रहा है, लेकिन इंग्लैंड खेला बहुत है। बस ये चीज़ देख के पता लगता है कि इंग्लैंड को एक्सपीरियंस काफ़ी है। जो रूट बॉलिंग भी थोड़ी बहुत करा रहे हैं, ध्यान रखना है इस चीज़ का, और बैटिंग तो कर ही रहे हैं। ये तीनों प्लेयर्स मेरी टीम में होंगे। स्मॉल लीग में बहुत ही क्लियर कट चॉइस है। और अगर आप बॉलर में मुझसे सबसे अच्छा बॉलर पूछोगे तो एंडरसन यहाँ पे स्ट्राइक रेट वाइज सबसे अच्छे हैं, लेकिन ब्रॉड भी कम नहीं, क्योंकि फैंटेसी में हमें बॉलिंग प्लस बैटिंग देखनी होती है। ब्रॉड की बैटिंग थोड़ी सी अच्छी है एंडरसन से, तो क्या पता टोटल पॉइंट्स आपको ब्रॉड थोड़े से ज़्यादा दे दें। लेकिन अगर आप बॉलिंग फैंटेसी खेल रहे हो बल्लेबाजी में तो आप एज अ बॉलर दोनों को ले सकते हो, जिसमें एंडरसन थोड़ा सा अपर हैंड होल्ड करते हैं, खासकर ऐसी कंडीशंस में। इंडिया की तरफ से ईशांत है यहाँ पे बॉलिंग में, उनसठ का स्ट्राइक रेट जो बताता है साठ बॉल में एक विकेट मिल जाता है और ऐसी कंडीशंस उनको अच्छी लगती हैं।
अब आते हैं आगे। इस मैच, इस वेन्यू पे इंडिया इंग्लैंड का मैच हुआ है। इंडिया धराशाही तो नहीं होने दिया इंडिया ने, लास्ट 2018 में खेला था और पूरा मैच हुआ था, इंडिया जीती थी। और ये जो मुझे दिख रहा है ये काफ़ी अच्छा दिख रहा है क्योंकि इंडिया के विराट कोहली ज़बरदस्त फॉर्म में थे। रहाणे को इंग्लैंड कंडीशंस बेहद पसंद आती हैं। ईशांत का परफॉर्मेंस था और देखो बुमराह के विकेट्स आए। अब यहाँ पे पॉइंट है कि ये बुमराह के विकेट्स आपको मिल सकते हैं अगर वेदर गर्म हो जाए या फिर उतनी स्विंग ना हो। स्विंगिंग कंडीशंस में उनको कम ही इस्तेमाल किया जाता है, जैसे आपने रोज़ बाउल साउथहैम्पटन में देखा जब इंडिया वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप खेल रही थी। लेकिन अच्छी बात इंडिया के पास है कि इनके पास सारी कंडीशंस के लिए एक बॉलर है, तो वो ईशांत को यूज़ कर सकते, शमी को या फिर बुमराह को। बटलर ने अच्छा खेला था, 106 रन की पारी और एंडरसन ब्रॉड के विकेट थे जैसे मैंने आपको ऊपर बताया, और पुजारा के 72 का 208 बॉल खेल के बनाए थे। इसमें भी अगर आप ध्यान से देखो पेसर्स का घना डोमिनेशन था, 32 विकेट्स। उससे पहले साउथ अफ्रीका खेल के गई, उन्होंने भी जीता। और इंग्लैंड के लिए थोड़ी दिक्कत वाली बात यह है कि वो दो आखिरी दो मैच यहाँ हारी है, लेकिन उससे पहले इंग्लैंड इनिंग से जीत चुकी है ऑस्ट्रेलिया से, काफ़ी पुरानी बात है, और इंडिया से मैच ड्रॉ हुआ था और ऑस्ट्रेलिया से जीती थी। तो अगर आप पांच मैच इंग्लैंड के देखोगे, दो जीती दो हारी एक ड्रॉ, लेकिन अगर लास्ट दो देखोगे जो बहुत रिसेंट है वो हारी थी। तो बस कंडीशंस हैं ऐसी कि थोड़ी सी अगर ओवरकास्ट रही और पिच में घास छोड़ दी तो मे बी इंडिया को थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। अदरवाइज इंडिया पिछली बार बहुत अच्छा खेली यहाँ पे। और ये देखो कॉलम जो बता रहा है कि पेसर का डोमिनेशन कितना ज़्यादा है। अब एक चीज़ और, अगर आपने ये सब देखा होगा तो आपको लगा होगा यार एक चीज़ तो मैंने मिस कैसे कर गया। ज़रा एक बार ध्यान से देखो, एक सौ इकसठ ऑल आउट, तीन सौ सत्रह ऑल आउट, दो सौ, तीन सौ उनतीस ऑल आउट और एक बार डिक्लेयर, ठीक है। 2018, 2017, 335 ऑल आउट, 205 ऑल आउट, 133 ऑल आउट, 343 डिक्लेयर्ड। जब भी आप एक चीज़ नोटिस करो, डिक्लेयर हुई है आखिरी चार मैच के खासकर बात कर रहा हूँ, या ऑल आउट हुआ है, कोई भी टीम ऐसा नहीं हुआ कि ऑल आउट नहीं हुई हो या फिर आठ या नौ विकेट ही गिरे हो। मोस्टली रिजल्ट्स आ रहे हैं इस वेन्यू पे आखिरी चार मैच में। और ये देखो दो तीन सौ इक्यानवे पे नौ, बाकी दोनों बार ऑल आउट, मतलब एक टीम दो बार ऑल आउट तो हुई हुई है। तो बेसिकली आपके पास तीस विकेट तो आराम से गिर रहे हैं, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस तक आराम से गिर रहे हैं। चालीस विकेट लेने होते हैं मैच के रिजल्ट के लिए, चालीस ले लो या फिर तीस तो लेने ही पड़ेंगे, तभी दो, एक टीम को दो बार आउट होना ही पड़ेगा, तभी आपके पास मैच रिजल्ट आएगा। तो आप ये समझ पा रहे हो बॉलर्स कितने इंपॉर्टेंट हैं। मैं ये points fantasy points of view से बता रहा हूँ, बॉलर्स यहाँ ज़रूरी हैं। और ये देखो जो आखिरी मैच हुआ उसमें तो चारों ही बार ऑल आउट हो गई सारी टीम। कहने का मतलब है कि बॉलर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे, खासकर वेदर जब ऐसा हो जो अभी है। अच्छा, इंग्लैंड के प्लेयर्स यहाँ कैसा खेले, जो रूट सेकंड बैटिंग जब आई है ना उन्होंने एक सौ चौवन, एक सौ तीस, अठहत्तर और एक फेलियर है, लेकिन उसके अलावा तीस के ऊपर नहीं गए हैं। तो ये खास ऑब्जर्वेशन है जो आपको देनी थी ground specific. Jonny Bairstow same second जब बैटिंग आई है चौहत्तर पैंतालीस, लेकिन उसके अलावा सैंतीस पंद्रह सोलह, बटलर एक सौ छः और उनतालीस, ज़्यादा रिकॉर्ड्स नहीं है। ओली पोप शायद खेले ना, बेयरस्टो खेले उनकी जगह। एंडरसन एक बार भी विकेटलेस नहीं गए हैं, ये एक अच्छी चीज़ है। ब्रॉड हालांकि दो बार विकेटलेस जा चुके हैं, ये देखो जीरो विकेट यहाँ पे और जीरो विकेट यहाँ पे, लेकिन बाकी सारी इनिंग्स में उनको भी विकेट मिला है। मेजरली पच्चीस विकेट लिए हैं पिछले पाँच छः मैच में एंडरसन ने और बाईस लिए हैं ब्रॉड ने, दोनों ने अच्छी बॉलिंग करी है और एज ऑलवेज पता ही है सबको। मार्क वुड तीन और एक और दो जीरो जीरो, ज़्यादा मैच का डेटा नहीं है। कोहली का मैंने आपको बता दिया, एक बार स्ट्रगल था जो फेमस दो हज़ार चौदह की सीरीज थी, और उसके बाद आप ये देख लो सत्तानवे और एक सौ तीन पिछली बार। के एल राहुल दोनों इनिंग्स दोनों बार अच्छा खेला, पुजारा ने अच्छा खेला पचपन और बहत्तर और अड़तीस। रहाणे सबसे ज़्यादा कंसिस्टेंट रहे हैं इंग्लैंड कंडीशंस में, बाईस, उनतीस, बत्तीस और इक्यासी कुछ ना कुछ ज़रूर करा है। अभिमन्यु ईश्वरन इनसे बैटिंग ओपन कराई जा सकती है क्योंकि बहुत इंजरी हो गई, लेकिन अभी के लिए मुझे लगता है के एल राहुल करेंगे। फॉर्म भी अच्छे थे, सौ मार के आ रहे हैं प्रैक्टिस मैच में, हालांकि वो नीचे मारे थे जब वो चौथे पांचवें नंबर पे खेल रहे थे। जडेजा अश्विन ठीक ठाक सा है, विकेट ज़्यादा नहीं दिख रहे हैं। बुमराह के एक इनिंग दिखी आपको और ईशांत शर्मा के परफॉर्मेंसेस दिखे शमी के साथ। तो शमी का उतना विकेट्स नहीं है जितने ईशांत के हैं, तो ऐसा हुआ है कि ईशांत उस समय डोमिनेट ज़्यादा कर रहे हैं, ये आपने देखा। लेकिन आपने मेजरली ये देखा कि कोई भी बैट्समैन ऐसा नहीं है जो एकदम ही रन थ्रू कर रहा हो और तबाही मचा रहा हो, लेकिन कुछ की पिक्स हैं जो आपके सामने लिस्टेड हैं। विराट, जो रूट की कहानी मैंने आपको बताई और रहाणे, ये तीनों मेरे टीम में होंगे। रहाणे अगला पिक अट्ठारह परसेंट सिलेक्शन, हसीब हमीद, रहाणे। अब हसीब हमीद क्यों, वो भी आ रहा है। Anderson best of the lot है, जैसे मैंने कहा, ब्रॉड, शमी और ईशांत, ये मेरे चार और मेरी पर्सनल पिक रहेगी जिनका रिकॉर्ड नहीं है यहाँ पे, वो है सैम करन। मुझे लगता है आपको इनको नहीं छोड़ना चाहिए क्योंकि ऐसी कंडीशंस में वो और लीथल हो जाते हैं और साथ में उनकी बैटिंग ज़बरदस्त तरीके से इंप्रूव हो चुकी है। अब आते हैं आखिरी पांच काउंटी मैचेस में। ये एक ऐसा डेटा है जो आपको शायद ही कोई बता पाए और इसको हम संधि विच्छेद करके आपके सामने रखते हैं। देखो क्या, जुलाई चार से जुलाई छः मैच हुआ, नॉटिंघम जीता, नॉटिंघम जीता, नॉटिंघम जीता, ये तो नॉटिंघम ही जीत रहा, भूल जाओ उसको। लेकिन कुछ प्लेयर्स कॉमन थे जिसमें हस, हसीब हमीद आखिरी तीन मैच में अगर आप देखो तो पच, मतलब मैं इनसे ये नहीं उम्मीद कर रहा कि ये दो सौ मना दें, लेकिन मैं ऐसी उम्मीद कर रहा हूँ कि ये हमें फैंटेसी पॉइंट्स क्रेडिट सेव करके दे दें जो मुझे यहाँ से मिल रहे हैं। फिफ्टी सेवन, चौबीस, एक ही बार खेला नॉटिंघम ने, ध्यान दिया हो आपने, इनिंग वाइज दो मैच जीते हैं आखिरी दोनों, मई और जून जुलाई में जो हुए हैं, मई इवन जुलाई और दोनों मई के, अप्रैल से बाद जितने भी मैचेस हुए नॉटिंघम ने लगातार जीते हैं और वो भी इनिंग से जीते हैं, और उसमें भी हासिब हमीद उनचास, एक ही इनिंग खेली है इनकी बैटिंग में, एक में सत्तावन मारा, एक में उनचास और एक में चौबीस, तीनों बार स्टार्ट मिला है। प्रैक्टिस मैच में हंड्रेड मार के आ रहे हैं शायद, जितना मुझे याद है। और ब्रॉड ने भी खेला था एक मैच, उसमें विकेट लिए थे। जैक लीच एक ही एक ही इनिंग खेली थी, जीरो विकेट थे, और ब्रॉड ने दूसरा मैच में भी विकेट लिए, दो और एक।
और रन भी बनाए। उससे पहले भी अगर आप देखोगे तो हासिब हमीद की एक फिफ्टी है यहाँ पे, और उससे पहले तो एक फेलियर है जो अप्रैल में था। तो ओवरऑल हासिब हमीद को एक्सपीरियंस ग्राउंड का बहुत हो गया है, ये मुझे दिख रहा है। ब्रॉड को बहुत एक्सपीरियंस हो गया। हनुमा विहारी खेले थे, लेकिन ये हनुमा विहारी का रिकॉर्ड नहीं है, ये आप भूल जाना। ये ब्रॉड और हनुमा विहारी दोनों इस जगह नहीं थे। ब्रॉड के सिर्फ दो मैचेस थे यहाँ पे जो मैंने ऊपर लिखे, और हसीब हसीब हमीद के मेजरली हर मैच था, ये है नहीं, ठीक है। तो यहाँ से आपको पता लगा क्यों हमने हसीब हमीद को लिया है, क्रेडिट सेवर भी और हमें हेल्प करेगा डिफरेंट रहने में लोगों से। रिस्की ज़रूर है, ध्यान रखना, क्योंकि लोग सिर्फ एक परसेंट लोगों ने ले रखा है, हर सौ में से आ, मतलब आप समझ लो वन परसेंट के पास है। लेकिन कहने का मतलब है कि कुछ अलग करना चाहो तो ये कर सकते हो। हेड टू हेड में इंग्लैंड और इंडिया, ये चारों मैच में ये काम आएगा हेड टू हेड का डेटा, ध्यान रखना। आगे भी लास्ट पांच मैच इंडिया जीता है, थ्री टू से आगे इंडिया में हुए होंगे तो आगे ही रहेगा। इस वेन्यू पे बराबर रहे और हेड टू हेड में ओवरऑल इंग्लैंड फेवरेट रहा है। और जब आप आखिरी के कुछ मैचेस देखोगे तो आपको ये लॉट दिखेगा आखिरी मैच में, जिसमें ऋषभ पंत का स्कोर था, अक्षर पटेल, रविचंद्रन अश्विन, ये बेसिकली इंडिया में मैचेस हुए हैं। तो आप कितना भी देख लो आपको लगेगा कि बहुत डोमिनेटिंग परफॉर्मेंस है स्पिनर्स का, लेकिन ओवरऑल हम सीधे रिकॉर्ड्स पे चलते हैं। रोहित शर्मा ने भी हालांकि ध्यान रखना कि बहुत धुआं भर रखा था, 161 रन बनाए थे, अश्विन ने तबाही मचा रखी थी और जैक लीच, अक्षर पटेल सबके विकेट्स हैं। फिलहाल सिनेरियो थोड़ा डिफरेंट हो सकता है। टॉप परफॉर्मर्स में देखोगे बटलर और जो रूट दिखेंगे आपको। बटलर बीस इनिंग्स में बयालीस का एवरेज है और छत्तीस इनिंग्स में जो रूट का फिफ्टी फोर है। ऊपर भी जो रूट, यहाँ पे भी जो रूट, बॉलिंग में भी सेम स्ट्राइक रेट अगर आप देखोगे तो एंडरसन ओवरऑल अच्छा कर रहे हैं, स्टुअर्ट ब्रॉड उसके बाद। इंडिया की तरफ से विराट कोहली और चेतेश्वर पुजारा एवरेज अच्छा। बॉलिंग में आओगे तो आपको दिखेगा कि अश्विन ने काफ़ी विकेट्स ले रखे हैं, फिर है ईशांत और फिर है जडेजा। मेजरली इंडिया कंडीशंस में ज़्यादा ही विकेट लिए हैं स्पिनर्स ने। आखिरी के कुछ मैचेस या हेड टू हेड देख लो, आगे चारों मैच में काम आएगा। इनिंग वाइज एनालिसिस में अगर आप देखोगे तो यहाँ आपको एकदम ये लगेगा कि जो रूट पहले बैटिंग में भी अच्छे लग रहे हैं, लेकिन थोड़ी सी इंडियन कंडीशन है, इस वेन्यू पे वो दूसरी बैटिंग में भी अच्छे हैं। कहने का मतलब है मस्ट पिक है, ठीक है, शांति से रख लो टीम में। जैक क्रॉली थोड़ा सा स्ट्रगल रहा है स्पिन के अगेंस्ट में, एक फिफ्टी है उनकी। हासिब हमीद का कोई रिकॉर्ड होगा नहीं जैसे मैंने आपको बताया। डैनियल लॉरेंस एक फिफ्टी एक फोर्टी ठीक ठाक से हैं। बेरेस्टो दो इनिंग्स में अच्छे स्कोर है, बाकी थोड़ा सा स्ट्रगल ही है। और जॉस बटलर थोड़े से ज़्यादा कंसिस्टेंट हैं, eighty nine, thirty, thirty nine, एक सौ छः और शायद कीपिंग भी करें तो ध्यान रखना ये कीपिंग के भी पॉइंट्स दे सकते हैं। डोमिनिक सिबली एक एटी सेवन है, काफ़ी ज़्यादा बॉलिंग खेली है, उसके अलावा पच्चीस के ऊपर नहीं गए, पच्चीस तो मैंने ज़्यादा बोल दिया, बीस के ऊपर नहीं गए हैं। लेकिन इंग्लैंड कंडीशंस में इंग्लैंड के प्लेयर सेवन फोर लेके ज़रूर जाना Grand league में, क्योंकि इंग्लैंड के प्लेयर इंग्लैंड की कंडीशन ज़्यादा बेटर खेलेंगे। रोरी बर्न्स रो ही रहे हैं ये लोग, अभी तक स्कोर इनका पैंतीस के ऊपर नहीं है, लेकिन ज़्यादा इनिंग्स भी नहीं है, सिर्फ दो मैचेस दिख रहे हैं यहाँ से ज़्यादातर। ओली पोप मुझे नहीं लगता खेलेंगे इंजरी की वजह से, बाकी रिकॉर्ड ठीक ठाक सा है। सबसे अच्छे मुझे इसमें दिख रहे हैं सैम करन, जो आपकी टीम में ज़रूर होने चाहिए। एंडरसन एक मैच एक इनिंग को छोड़ के कभी विकेटलेस नहीं गए, ऊपर भी वेन्यू भी और यहाँ पे भी, और स्टुअर्ट ब्रॉड थोड़े से विकेटलेस ज़रूर गए, लेकिन उन्होंने रन भी बना दिए हैं साथ में कॉम्पनसेट करने के लिए। और डोमिनिक बेस जो उनके ऑफ स्पिनर हैं, ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस है। जैक लीच हालांकि विकेट्स में बहुत सारे दिख रहे हैं, तो एक इंग्लैंड टीम बनाओगे ना, शांति से चारों बॉलर रख लेना इंग्लैंड के सैम करन के साथ और उतर जाना। Grand league की खासकर बात कर रहा हूँ, इंग्लैंड डोमिनेटेड टीम ज़रूर बनाना, एक ऐसी जिसमें चार बैट्समैन हो तीन बॉलर, एक ऐसी जिसमें चार बॉलर हो तीन बैट्समैन हो, ठीक है। और अगर आपको इंग्लैंड के ज़्यादा player लेने का मन है, गेम्स ही पे शिफ्ट हो जाओ, वहाँ पे सा, सात से ज़्यादा player आप ले सकते हो, शांति से बना सकते हो। अब इंडियन टीम भी बनानी है हमें, तो Grand league में आपको वन साइडेड टीम बना के भी ज़रूर कॉन्टेस्ट खेलना, क्योंकि यहाँ ऐसा हो सकता है कि ये मैच वन साइडेड रहे, और अगर वन साइडेड रहेगा तो आपकी वो टीम अच्छा करेगी, क्योंकि एक टीम ऐसा है कि ऑल आउट होगी दो बार दोनों इनिंग्स में, ऐसा दिख रहा है। कौन सी होगी मैच बताएगा। रोहित शर्मा अच्छा खेले, लेकिन उसके बाद फेलियर्स भी काफ़ी सारे हैं और काफ़ी टाइम हो गया उन्होंने फिफ्टी नहीं मारी है। मयंक अग्रवाल अवेलेबल नहीं है। विराट कोहली एज ऑलवेज हमेशा ही फॉर्म में रहते हैं, कितना भी स्कोर कर लें, हंड्रेड नहीं है हालांकि उनको काफ़ी टाइम से, लेकिन थोड़ा बहुत पचास साठ सत्तर तो बन ही जा रहे हैं। के एल राहुल ठीक ठाक सा स्कोर है इनका भी। पुजारा काफ़ी ज़्यादा बॉल लेते हैं खेलने के लिए, तो अगर उससे पहले आउट हो जाते हैं तो दिक्कत है, अदरवाइज उन्होंने भी ठीक ठाक से इनिंग खेली है। हेड टू हेड के एनालिसिस हैं, ध्यान रखना। तो हेड टू हेड में अजिंक्य रहाणे अच्छे दिख रहे हैं, खासकर पहली बैटिंग करते हुए, उसके अलावा कुछ खास उतना स्कोर नहीं है। ऋषभ पंत ये एक अच्छे player हैं और कीपर मस्ट पिक है, मतलब इनके बिना उतरना नहीं है। और उसके बाद नीचे आएंगे तो आपको बाकी अश्विन की बॉलिंग और एज ऑलवेज बाकी सब बॉलर्स दिखेंगे। तो हम देखते हैं क्या होगा। टेलीग्राम FantasyArena पे आपको लास्ट मिनट अपडेट्स मिल जाएंगे और प्रैक्टिस मैच की तरफ जाएं तो हमें दिखेगा कि मैच ड्रॉ हुआ, इंडिया तीन सौ ग्यारह वन नाइन्टी टू डिक्लेयर और सामने से दो सौ बीस और इकतीस। के राहुल हंड्रेड मार के रिटायर हुए। जडेजा ने दोनों इनिंग्स में बैटिंग बहुत अच्छी करी। हनुमा विहारी ठीक ठाक से परफॉर्मेंस पे थे, पुजारा ठीक ठाक से थे, उमेश यादव और सिराज को विकेट्स और हासिब हमीद हंड्रेड बनाई और तेरह not out, जिसलिए मैं कह रहा हूँ कि वो एक परसेंट वाला मेरे लिए हिडन पिक है के एल राहुल और हासिब हमीद की, ठीक है। बाकी हमें ऑलराउंडर ज़्यादा चखने हैं। अच्छा, आखिरी दस मैच के रिकॉर्ड्स ये भी आगे काम आने वाले। रोरी बर्न्स एक पचास है, डोमिनिक सिबली थोड़ा सा बेटर है बर्न्स से, और जो रूट ठीक है, मतलब <laughs> ये टी ट्वेंटी के परफॉर्मेंसेज भी हैं, हंड्रेड के भी हो सकते हैं, तो ये ध्यान रखना। बाकी जैक क्रॉली अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे, आप ध्यान देना ये टेस्ट मैचेस के परफॉर्मेंस नहीं है, कोई भी इनिंग्स कोई भी फॉर्मेट के हो सकते हैं, इसलिए हम ज़्यादा इसको नहीं देखते। जो नए player आएंगे जैसे क्रेग ओवरटन, इनकी तरफ आप देख सकते हो कंसिस्टेंटली विकेट ले रहे हैं। बाकी ब्रॉड और एंडरसन का आपको ऑलरेडी पता है, और इनके हालांकि टेस्ट मैचेस के ही हैं, तो अगर आप इनके भी परफॉर्मेंसेस देखोगे तो रिसेंटली आपको ब्रॉड थोड़े बेटर दिख रहे हैं, ओवरऑल एंडरसन ज़्यादा अच्छे हैं। बाकी ये ओली रॉबिन्सन को जगह मिलेगी तो एक अच्छे ऑलराउंडर हैं, हम देखेंगे किसको खिलाया जाता है और उसके बेस पे आप टीम बना सकते हो। इंडिया की तरफ से शुभमन गिल नहीं है, आवेश खान नहीं है, सुंदर नहीं है, मयंक अग्रवाल नहीं है, अजिंक्य रहाणे भी मैं ले तो रहा हूँ लेकिन शायद उनकी फिटनेस पे भी डाउट है, पता नहीं वो खेलेंगे कि नहीं। पृथ्वी शॉ आए नहीं हैं और सूर्य कुमार यादव भी नहीं हैं, होंगे भी तो क्वारंटाइन में रहेंगे दस दिन। उसके बाद ये है उनकी पूरी लाइनअप, और यहाँ से शार्दुल ठाकुर को अगर जगह मिलेगी तो देखना पड़ेगा किसकी जगह, क्या एक स्पिनिंग ऑलराउंडर कम खेलेगा जडेजा और अश्विन में से कोई एक, या कोई फास्ट बॉलर की जगह। तो अब चलते हैं टीम्स पे।
तो भाई देखो, अभी के लिए मेरी टीम में करण और अर्जुन मतलब नहीं, जो रूट कैप्टन वाइस कैप्टन है, फिलहाल के लिए मैं जैसे कहा, रहाणे अगर फिट होंगे तो हम ज़रूर रखेंगे। विराट कोहली, ऋषभ पंत, ये तीन और जडेजा का बैटिंग बॉलिंग का कॉम्बो ये आ रहा है हमारे पास। अब आप देख रहे हो कि यहाँ रोहित शर्मा नहीं है क्योंकि आ, मैं लेना चाहता था लेकिन मुझे फिर बॉलर्स भी चाहिए थे, तो मैंने शमी और ईशांत शर्मा को लिया, जडेजा को अपने स्पिन और थोड़ी बैटिंग के लिए। तो मेरे पास ये ऑप्शन है कि अगर रहाणे नहीं खेलेंगे तो मैं रोहित शर्मा के साथ जा सकता हूँ। आप सेफ जा सकते हो जो मैं अभी दिखाने वाला हूँ। हासिब हमीद एक परसेंट, रहाणे अठारह परसेंट, मे बी इंजर्ड हो रहाणे इसलिए नहीं लिया लोगों ने, लेकिन अगर खेलेंगे तो हम रखेंगे। जनता ने क्या किया, जनता ने बटलर को ले रखा है, रूट को ले रखा है, सैम करन को ले रखा है और अश्विन को ले रखा है। अब मैं अश्विन नहीं ले रहा क्योंकि मुझे डाउट है वो खेलेंगे या शार्दुल ठाकुर, देखते हैं किसको खिलाती है टीम। फिलहाल के लिए सिराज को भी ले रखा है, ये सरप्राइजिंग है। सिराज हालांकि स्विंग ज़्यादा अच्छी करते हैं मुझे लगता है, और शायद बुमराह के ऊपर भी कभी कभार प्रेफर किए जा सकते हैं ऐसी कंडीशंस में, लेकिन देखते हैं टीम क्या डिसाइड करती है और आपको अपडेट होगी FantasyArena टेलीग्राम पे। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। डाइवर्सिफाई करना अगर टेस्ट मैच खेल लो, बैटिंग लीग, बॉलिंग लीग, BalleBaazi की second innings, third inning, fourth innings, ये खेलना ज़्यादा ज़रूरी है। ध्यान से इन्वेस्ट करना, तभी आपको फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि टेस्ट मैच इंटरेस्टिंग बहुत है अगर आप स्ट्रैटेजिक वाइज खेलो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, लाइक आपने कर दिया होगा, बहुत मेहनत लगी है। अगर सपोर्ट करते रहोगे तो कंसिस्टेंसी वापस से हम मेंटेन कर लेंगे। कमेंट करके ज़रूर जाना। इंडिया ओलंपिक्स में तबाही मचा रही है और हम Twitter पे काफ़ी कोई अपडेट दे रहे हैं और काफ़ी इंटरेक्ट कर रहे हैं आप लोगों से। mayankglt Instagram और Twitter दोनों का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में। आ जाओ, ओलंपिक्स देख रहे हो तो और मज़े करते हैं। All the best.